क्या आपको भी लगता है कि पवन सिंह उस माताजी के श्राप के वजह से चुनाव हार गए? जहां एक वीडियो काफी ज्यादा तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिस वीडियो को लेकर के लोग कह रहे हैं कि उस माताजी के श्राप के वजह से पवन सिंह काराकाट लोकसभा क्षेत्र से चुनाव हार गए। जी हाँ, जैसा कि हम आपको बता दें कि काराकाट लोकसभा क्षेत्र पूरे भारत में हॉट सीट माना जा रहा था, वो भी सिर्फ पवन सिंह जी के वजह से। जी हाँ, वही पवन सिंह जो भोजपुरी के किंग कहे जाते हैं, सुपरस्टार पावर स्टार कहे जाते हैं, जिनके वजह से काराकाट लोकसभा क्षेत्र काफी ज्यादा सुर्खियों में आया था और काफी ज्यादा हॉट सीट माना जा रहा था। और माहौल भी कुछ ऐसा दिख रहा था सोशल मीडिया पे कि पवन सिंह यहां से एक तरफा चुनाव जीत रहे हैं, लेकिन किसी कारणवश पवन सिंह वहां से चुनाव हार जाते हैं। और इसी चुनाव हार जाने के बाद एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिस वीडियो में पवन सिंह चुनावी जनसंपर्क के दौरान एक माता जी से कह रहे हैं कि ए माई हमरा के आशीर्वाद या आप लोगों ने भी ये
आशीर्वाद दमाई।
खुश रहूं, भगवान बढ़िया से करत हीरो से जीरो बना दे।
वीडियो देखा होगा जिसमें पवन सिंह जनसंपर्क के दौरान एक माता जी मिलते हैं और कहते हैं माई हमारा के आशीर्वाद दा। तो वही माता जी आशीर्वाद के रूप में पवन सिंह को कहते हैं कि जा बेटा तू जीरो से हीरो बन जा।
जीरो से हीरो बनिया। अरे माई हेलो जीरो से हीरो बोल।
तो सभी लोग हंसने लगते हैं और पवन सिंह जी भी मुस्कुराते हुए जवाब देते हैं, ए माई ऐसे ना कहल जाला, कहल जाला कि अ, जीरो से हीरो बन जा। जी हाँ, तो माता जी फिर से अ, इस बात का जवाब देते हुए कहती है कि हमरा के जेना आवेला हम उना कह देनी रउआ के। जी हाँ, ये वीडियो चुनाव से पहले जनसंपर्क के दौरान का वीडियो है जो उस वक्त भी वायरल हुआ था और चुनाव के बाद परिणाम आने के बाद भी ये वीडियो काफी ज्यादा तेजी से वायरल हो रहा है। और कुछ लोग इस पे कमेंट कर रहे हैं कि माता जी के श्राप के वजह से पवन सिंह काराकाट लोकसभा क्षेत्र से चुनाव हार गए। जी हाँ, देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है। चुनाव एक आ, मतलब समझिए कि खेल है। आप मान लीजिए कि कोई जीतेगा कोई हारेगा, क्योंकि अब एक साथ सभी प्रत्याशी तो जीत नहीं सकते हैं, किसी एक को ही जीतना पड़ेगा, है ना। तो कोई एक ही जीतेगा तो उसमें से मान लीजिए पवन सिंह अगर दूसरे स्थान पे आए तो इसका मतलब ये नहीं कि पवन सिंह चुनाव हार गए हैं और पवन सिंह उस शराब के वजह से चुनाव हारे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है भाई लोग। तो आप लोग गलत ह्यूमर मत फैलाइए। हम आप लोग से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप लोग गलत ह्यूमर मत फैलाइए। माता कभी किसी को श्राप नहीं देती। अगर माता अगर किसी को बेटा कहती है तो उनके मुंह से श्राप निकल ही नहीं सकता है। हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, आप तमाम जनता जनार्दन से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप लोग ऐसा ह्यूमर मत फैलाइए कि माता जी के श्राप की वजह से पवन सिंह चुनाव हारे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है मेरा भाई। पवन सिंह पहली बार चुनाव लड़ रहे थे, जिस चुनाव में काफी ज्यादा मजबूती से चुनाव उन्होंने लड़ा और लोगों को दिखाया कि एक कलाकार के अंदर कितना दम हो सकता है। और जिस कलाकार का लोहा मोदी जी भी मान गए और मोदी जी को भी मैदान में उतरना पड़ा, लेकिन मोदी जी भी वहां पर अपना सीट नहीं बचा पाए और पवन सिंह दूसरे स्थान पर आए और काफी ज्यादा मतलब कि दो लाख पचहत्तर हजार के आसपास वोट आया। फिर कैसे कह सकते कि पवन सिंह हार गए? भैया उसको हारा नहीं कहा जाता है। देखिए कलाकार कभी हारता नहीं है, या तो जीतता है या फिर सीखता है।